हेलो बच्चों, मैं अपने YouTube channel biology platform पे आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। This is Prabha Verma, your biology teacher here. ठीक है, कल हमने पार्ट वन डिस्कस किया था। Now we are discussing part two, again same chapter, chapter six, life processes. ठीक है, आई होप कि कल आपको जो मैंने डिस्कस किया उससे काफ़ी हेल्प मिली होगी। आपको ये डेली वीडियोस देखनी है, लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है, ताकि आपको मैक्सिमम जो है मार्क्स अपने बोर्ड एग्जाम में मिल सके। ठीक है, आपके कोई डाउट है, क्वेरीज हैं तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे बताएँगे। Now the question number one, how is O two means oxygen and C O two carbon dioxide transported in human being. Human beings के अंदर ब्लड में O2 और CO2 का ट्रांसपोर्टेशन कैसे होगा? ठीक है, ये देखते हैं, बड़े इजी फॉर्म में है, बड़ा इजी सा क्वेश्चन है, लेकिन क्वेश्चन आने के चांसेस हैं। ठीक है, <coughs> फर्स्ट हम देखेंगे ट्रांसपोर्ट ऑफ ऑक्सीजन। ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट कैसे होना है। एक आप माइंड में एक बात याद रखेंगे कि किसी भी चीज का हम अपनी science में जब भी आप चाहे केमिस्ट्री है, फिजिक्स है या बायो है, वहाँ पे आप उसका टोटल हंड्रेड परसेंट लेकर चलते हो। ठीक है, तो देखो कल हमने स्टडी किया था components of the blood vascular system, वहाँ पे हमने ब्लड, ब्लड प्लाज्मा और कुछ आरबीसी वगैरह के बारे में डिस्कस किया था। अब देखो यहाँ पे ऑक्सीजन का मैक्सिमम 97% जो है वो ऑक्सी हीमोग्लोबिन की फॉर्म में ट्रांसपोर्ट होगा। ऑक्सी हीमोग्लोबिन मैंने कल आपको बताया भी था कि जब हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन के साथ कंबाइन होता है तो वो बनाता है ऑक्सी हीमोग्लोबिन, H B O two means आपका जो हीमोग्लोबिन है वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड के अंदर कन्वर्ट हो चुका है। तो 97% तो ब्लड के थ्रू जो है आपका ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट हो जाएगा। बचा कितना? 3%। 3% किसके थ्रू ट्रांसपोर्ट होगा? ब्लड प्लाज्मा के थ्रू। कल आपको बताया भी था मैंने कि ये एक ब्लड वेसल है, इसका जो लिक्विड पार्ट है वो ब्लड प्लाज्मा है और इसके अंदर जो सेल आपको नजर आ रहे हैं वो है आरबीसी, और आरबीसी के अंदर हमारा क्या है? हीमोग्लोबिन। क्लियर हो गया ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट। नेक्स्ट है ट्रांसपोर्ट ऑफ CO2। अब CO2 को कैसे ट्रांसपोर्ट करना है? ठीक है, दोनों का ट्रांसपोर्टेशन चलेगा, चलेगा ब्लड के थ्रू। देखो थ्री स्टेप में ये प्रोसेस होगा। अगेन इसका भी आपका टोटल हंड्रेड परसेंट आएगा। सेवेंटी परसेंट बाइकार्बोनेट आयन की फॉर्म में जो है आपका CO2 ट्रांसपोर्ट होगा। अब बाइकार्बोनेट आयन क्या, देखो ब्लड के अंदर क्या है आपके पोटेशियम और सोडियम साल्ट्स हैं, पोटेशियम सोडियम साल्ट्स हैं, तो ये क्या करेंगे, बाइकार्बोनेट आयन बना लेंगे, लाइक NaHCO3 या ऐसे ही आपका KHCO3। तो ये क्या करेगा, 70% CO2 को इस फॉर्म में ट्रांसपोर्ट कर देगा। ठीक, नेक्स्ट 27% कार्ब अमाइनो हीमोग्लोबिन, जिसे आप डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कहते हैं ना, विदाउट ऑक्सीजन, तो ऑक्सीजन नहीं है तो क्या है, CO2 है। तो 27% किस फॉर्म में ट्रांसफर हो रहा है, कार्ब अमाइनो हीमोग्लोबिन की फॉर्म में। ये कैसे होगा, CO2 will combine with Hb and it form HbCO2। तो ये आपका क्या बना देगा, HbCO2 बना देगा। नेक्स्ट रह गया आपका 3%। 3% किस फॉर्म में, कार्बोनिक एसिड की फॉर्म में। अब कार्बोनिक एसिड क्या है, देखो ब्लड के अंदर वाटर है, CO2 transport होने जा रहा है, तो ये क्या करेगा, H2CO3 बनाएगा, जिसे आप क्या कहते हो, कार्बोनिक एसिड। तो रेस्ट 3% किस फॉर्म में ट्रांसफर हो रहा है, कार्बोनिक एसिड की फॉर्म में। तो दो तरीके से जो है आपका ट्रांसपोर्ट हो गया, ऑक्सीजन का भी और कार्बन डाइऑक्साइड का भी। ठीक है, 4 मार्क्स तक अगर ये क्वेश्चन आता है तो आपकी फुल अटेम्प्टेशन, और अगर आपको अच्छे मार्क्स लेने हैं तो यहाँ पे आप हार्ट का जो डायग्राम है उसको भी ड्रॉ कर दें। देखो एग्जामिनर आपको ये नहीं कहेगा कि डायग्राम ड्रॉ करना है, ये आपकी खुद की अंडरस्टैंडिंग है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है question number 2, what would be consequences of deficiency of haemoglobin in our body. इस डेफिशिएंसी का मतलब कमी, किस चीज की कमी है, हीमोग्लोबिन की। अगर हमारी बॉडी के अंदर कमी होगी, कॉन्सिक्वेंसेस मीन्स उसके आफ्टर इफेक्ट, क्या प्रभाव, दुष्प्रभाव, क्या परिणाम उसे हम, उसके हमें देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पे क्या होगा, बड़ा सिंपल सा जो एक लॉजिक आपका यहाँ पे जाएगा वो है कि एनीमिया होने के चांसेस यहाँ पे ज्यादा रहेंगे। एनीमिया होने के जो चांसेस हैं वो यहाँ पे ज्यादा होंगे, ठीक है ना। Anaemia means loss of haemoglobin. अब हीमोग्लोबिन कम है, ब्लड के अंदर आपका हीमोग्लोबिन जो है वो कम है, तो हीमोग्लोबिन कम है तो वो कम ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट करेगा, तो सफोकेशन जैसी प्रॉब्लम स्टार्ट होगी। प्लस आपकी जो बॉडी है वो पेल येलो, पेल येलो जो है नजर आएगी, पीलापन स्किन के अंदर, आँखों में, नेल्स में जो है आपको नजर आएगा। प्लस उसके बाद सफोकेशन रहेगा और जो टायर्डनेस जो है वो जल्दी फील करेंगे आप, टायर्ड, जल्दी थक जाएँगे। क्यों? जैसे आप देखते हो अगर व्हीकल में आपका फ्यूल नहीं है, vehicle can't run, same as our body, if we, if our body have not much haemoglobin then it will not transport sufficient oxygen. Done, ठीक। Next third question, blood pressure. इसका मतलब प्रेशर किसमें, किसकी वजह से, ब्लड की वजह से। अब ये देखो ब्लड प्रेशर एक्चुअल में है क्या, ये क्या है आपका ventricular systolic pressure, ventricular systolic और डायस्टोलिक प्रेशर जो है वो आपका क्या है, ब्लड प्रेशर है। वेंट्रिकल्स की हम यहाँ पे बात कर रहे हैं, तो सिस्टोल का मतलब क्या होता है, कॉन्ट्रैक्शन, डायस्टोल का मतलब क्या होता है, रिलैक्सेशन। तो ये आपका 120/80 नॉर्मल बीपी इसको हम कंसीडर करते हैं। 120/80 जो है ये हमारा नॉर्मल बीपी जो है हम इसको कंसीडर करेंगे, ठीक है। अब देखो अगर ये यूनिट आपकी कुछ ऐसी हो जाए या ये यूनिट आपकी मैं कहूं कि कुछ ऐसे ही हो जाए। यहाँ आप देख रहे हो मैंने कुछ हाई कर दिया, यहाँ मैंने लो कर दिया। बीपी हाई, हाई बीपी है ना, हाई ब्लड प्रेशर। यहाँ पे क्या हो गया, low BP, low blood pressure. अब अगर मैं आपसे पूछूँ तो कौन सा ब्लड प्रेशर अच्छा है, हाई या लो? कोई भी अच्छा नहीं है। अरे जहर थोड़ा लो चाहे ज्यादा, जहर तो जहर है। तो बीपी भी हाई या लो दोनों ही खराब है। तो बीपी अगर आपका नॉर्मल है वो आपका ओके है। तो नॉर्मल बीपी जो है हमारा 120/80 होना चाहिए। उसके बाद एक क्वेश्चन आपका यहाँ पे राइज होता है, which instrument is use to measure the blood pressure. बड़ा सिंपल सा, सिफिग वर्ड को तोड़ना है ताकि स्पेलिंग और प्रोनाउंसिएशन गलत ना हो। सिफिग मो मैनोमीटर, sphygmomanometer, that is the instrument used to measure the blood pressure. ठीक है, यहां तक थ्री क्वेश्चन हमारे डिस्कस हुए, क्लियर है? स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं यहाँ पे। Okay, next question, question number four. अभी तक आपने लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज जरूर कर दें, और कमेंट बॉक्स में आपके डाउट या क्वेरीज जो भी हो वो आप मुझे बताएं। कोई टॉपिक आपको, अ, क्लियर नहीं है, डाउट है किसी भी पॉइंट पे, आप मेरे को कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। ठीक है ना, और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जो कल हमने पार्ट वन डिस्कस किया था वो आपको मिल जाएगा। ठीक है, okay. Now next question number four, what advantage over an aquatic organism does a terrestrial organism have with regard to obtaining oxygen for respiration? ठीक है, पहले क्वेश्चन को समझना है। एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म क्या होते हैं? विच लिव इन वाटर, जो पानी के अंदर है, और टेरेस्ट्रियल क्या है? जो लैंड पर है। लैंड पे आप जैसे बोल सकते हो कि, अ, dog, cat, cow, human beings, कोई भी आप ले लो, और एक्वेटिक एनिमल में फिश, सिंपल। ठीक है, अब हमें क्या देखना है, ये क्या कह रहे हैं कि टेरेस्ट्रियल ऑर्गेनिज्म का रेस्पिरेशन और एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म का रेस्पिरेशन किस तरीके से होने वाला है। तो देखो, एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म जो होते हैं वो पूरा टाइम पानी के कांटेक्ट में है, वाटर के कांटेक्ट में है। तो वाटर में क्या है, वहां पे डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन पहले ही प्रेजेंट है, डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन प्रेजेंट है। एक्वेटिक एनिमल्स के अंदर रेस्पिरेटरी ऑर्गन है गिल्स, ऑलराइट। लेकिन ये जो डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन है इसका परसेंटेज थोड़ा सा कम है। Gills they are not much efficient, तो इनका रेस्पिरेशन रेट थोड़ा सा ज्यादा है टू गेट रिक्वायर्ड और sufficient supply of oxygen. Clear यहां तक? अब टेरेस्ट्रियल ऑर्गेनिज्म के अंदर रेस्पिरेटरी ऑर्गन क्या है? Lungs. They are more efficient as compare to the gills. Plus हमें ऑक्सीजन कहां से मिलना है? एयर, एटमॉस्फेयर से में। और एटमॉस्फेयर में कितना परसेंट है आपका, सॉरी, आपका ऑक्सीजन का परसेंटेज कितना है? 21। ऑक्सीजन का परसेंटेज कितना है आपका? 21। ठीक है, गुड।
Lungs they are more efficient, हमारा respiration rate and we are also very active animals, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, ये जो ऑक्सीजन है ये हमारे लिए it is more than sufficient, ठीक है। तो इसी वजह से जो टेरेस्ट्रियल ऑर्गेनिज्म होते हैं उनका रेस्पिरेशन रेट बेटर है <clears throat> और एफिशिएंसी ज्यादा है as compare to the aquatic organism. Done. <clears throat> Next question, question number 5, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपको जनरली जो है 6 मार्क्स में पूछ लिया जाता है, 6 मार्क्स में, और इसी को एमसीक्यू में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। What are the different ways in which glucose is oxidized? Glucose, अब ग्लूकोज क्या है? ग्लूकोज क्या, जो भी आप फूड की फॉर्म में ले रहे हो वो ग्लूकोज है। ग्लूकोज को क्या होना है? ऑक्सीडाइज होना है। ऑक्सीडाइज का मतलब एडिशन ऑफ ऑक्सीजन, ठीक है। और आपको पता है जब आप खाना भी ले रहे हो और ऑक्सीजन भी ले रहे हो, एक टाइप का रेस्पिरेशन वहां पे हो रहा है। ये बात सारी ओके है, ठीक है। अब हमें यहाँ पे थ्री मेथड, थ्री वेज देखने हैं कि ये जो ग्लूकोज है वो किस तरीके से ब्रेक डाउन होगा और हमें एनर्जी मिलेगी। ऑलराइट, ग्लूकोज सबसे पहले कन्वर्ट होगा पाइरुवेट के अंदर। ये जो साइकिल है साइटोप्लाज्म में होगी। मैंने आपको कल भी बताया था कि कोई भी साइकिल, कोई भी ऐसा आपका न्यूट्रिएंट मॉलिक्यूल कहीं पर भी होगा, वो फाइनली एंटर किस में होगा? सेल में जो है ये एंटर होगा। हो गया सेल में। यहाँ पे ये सारा पार्ट क्या है? साइटोप्लाज्म। यहाँ तक पहुंच गए हो आप, ठीक है। अब यहाँ पे हमें थ्री वेज देखने हैं। वो थ्री कंडीशन, सिचुएशन क्या है? या तो ऑक्सीजन की एब्सेंस हो या ऑक्सीजन की लैक, लैक का मतलब कमी, ऑक्सीजन तो है लेकिन थोड़ा कम है, और फिर क्या है? Full presence of oxygen. Three condition लग गई है। एब्सेंस जाएगा आपका यीस्ट, यीस्ट क्या है? एक टाइप का फंजाई, ठीक है ना, फंगस, कवक हिंदी में आप कहते हो। और मसल, मसल्स हैं आपकी, प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन, ये हम माइटोकॉन्ड्रिया की बात करेंगे कि जो पायरुवेट है यहाँ पे जो माइटोकॉन्ड्रिया आपका होगा उसके अंदर जाएगा, तो वहां पे जाके ये जो आपका पायरुवेट है वो किस तरीके से ब्रेक होने वाला है। ऑलराइट, देखो फर्स्ट स्टेप में क्या होगा, इथेनॉल, CO2, energy. अब इथेनॉल क्या है, ये पायरुवेट जो था ये पूरे पूरे कंपोनेंट्स के अंदर नहीं ब्रेक हुआ, नहीं हुआ तो जो एनर्जी सप्लाई होगा वो बहुत ही कम होगा, ठीक है। तो यीस्ट में आपका देखोगे कि वहां पे ऑक्सीजन की एब्सेंस है। ऑलराइट, नेक्स्ट है आपका मसल। मसल के अंदर ऑक्सीजन की कमी की हम बात कर रहे हैं, तो ये क्या बनाएगा, lactic acid, CO2, energy. Again energy है यहां से कंपैरेटिवली थोड़ी सी ज्यादा है, थोड़ी सी ज्यादा है। ऑलराइट, ठीक है। अगर आप कह रहे हो ना कि यहाँ पे 25% एनर्जी रिलीज हुआ, तो हम कह देंगे ठीक है कि यहाँ पे 50% एनर्जी रिलीज हो गया। ऑलराइट, अब ये लैक्टिक एसिड क्या करेगा, लैक्टिक एसिड जाएगा मसल्स में, मसल्स में ये करेगा मसल क्रैम्प्स, मसल क्रैम्प्स। क्रैम्प्स का मतलब जो आप हिंदी में लोकल भाषा में कहते हो ना, बा बाएटे आना, नस पे नस खिंच जाना, ठीक है। तो ये आप देखते हो कई बार टीचर आपको क्लास में खड़ा कर देती होगी, रेज योर हैंड, तो आप थोड़ी देर में क्या लग जाते हो, ma'am hands are paining, can we sit, ठीक है। वहाँ पे क्या वो पेन जो आपको फील हो रहा है वो किसकी वजह से, लैक्टिक एसिड की वजह से। अब लेकिन आप थोड़ी देर के बाद जब रेस्ट कर लेते हो, अगेन आप कहते हो दर्द तो गायब हो गया। तो रात को जैसे हम सो जाते हैं, थकान होती है पूरे दिन की, अगले दिन जब आप उठते हो तो फ्रेश फील करते हो। क्यों? जितना भी लैक्टिक एसिड था वो सारा खत्म, गायब गायब, तो वो क्या करेगा, एनर्जी रिलीज करेगा। <clears throat> लास्ट है प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन, ये कहाँ है, माइटोकॉन्ड्रिया में है। यहाँ पे देखो पायरुवेट का कंप्लीट ब्रेकडाउन होने जा रहा है, CO2, वाटर और एनर्जी की फॉर्म में। यहाँ पे जो एनर्जी आपका रिलीज होगा वो मैक्सिमम एनर्जी यहाँ पे रिलीज होने वाली है। अब देखो <clears throat> प्रैक्टिकली सोचते हैं इसको। हमने ग्लूकोज लिया, फूड लिया, CO2 जब आप ऐसे करते हो इसका मतलब एस्पिरेशन जब आप कर रहे हो CO2 रिलीज, H2O भी रिलीज हो रहा है। आप देखते हो कि जब आप कुछ ऐसा करते हो शीशे के आगे तो आप देखते हो वहाँ पे मॉइस्चर आ जाता है। वो मॉइस्चर क्या था, वाटर। एनर्जी, खाना खाने के बाद आप यू फील एनर्जेटिक, है ना, क्या, क्योंकि आपके अंदर एनर्जी आ गई। तो these are the three ways in which glucose can be oxidize, ठीक है। This much only for today. यहाँ तक आपके ये इस चैप्टर के सारे जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो मैंने डिस्कस कर दिए हैं। I, I hope you will like this video, और आप मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट वीडियो के साथ हम कल फिर से मिलेंगे। All is well, keep moving, going, thank you.